एपिसोड की स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि चिंचैन होता है, वो वहाँ पे एक दूसरी जगह पे टेलीपोर्ट हो जाता है और वहाँ पे जाके वो देखता है कि वहाँ पे एक रिवर होती है। तो वो कहता है कि ये तो रिवर ऑफ ट्रूथ है और वहाँ पे जाके वो सोचता है कि इसमें इतना ज़्यादा प्योर स्पिरिचुअल एनर्जी है जितनी तो यहाँ पे मार्शल एम्परर की स्पिरिचुअल पावर भी नहीं होगी। और वो सोचता है कि मुझे ये एनर्जी को एब्जॉर्ब करना चाहिए, तो वो वहाँ पर उन्हें एब्जॉर्ब करने लगता है। लेकिन वो नोटिस करता है कि वो उस पावर को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा होता, बल्कि वो रिवर उसे अपनी तरफ खींच रही होती है और उसे एब्जॉर्ब करने की कोशिश करती है। तो वो वहाँ पे अपनी पावर से अपने आप को वहाँ से छुड़वा लेता है और कहता है कि यार ये क्या हो रहा है, मैं आखिर ये स्पिरिचुअल एनर्जी को एब्जॉर्ब क्यों नहीं कर पा रहा। और वो सोचता है कि कहीं ये सारी चीज़ उन जो फॉर्मेशन में पढ़ के आया उनसे रिलेटेड तो नहीं। तो वो कहता है कि चलो मैं ट्राई करके देखता हूँ। और जब वो वहाँ पे वो ट्राई करने लगता है और हम देखते हैं जो उसका स्पिरिचुअल सी होता है वहाँ पे उसे देखते हैं कि वहाँ पे एक एनर्जी दौड़ रही होती है चारों तरफ और वो वहाँ पे चिंचैन के शरीर में आके चली जाती है। और हम वहाँ पे तभी देखते हैं कि वो कह रहा होता है कि ये तो स्पिरिचुअल सी मेरे शरीर में बहुत तेज़ी से दौड़ रही होती है उसके शरीर में।
और वो फिर वहाँ पे जो रिवर की स्पिरिचुअल एनर्जी होती है उसे एब्जॉर्ब करने लग जाता है और वो उसकी एब्जॉर्ब भी होने लग रही होती है। और हम देखते हैं कि वो महसूस करता है उसके शरीर में उसकी ब्लड लाइन में को वो सारी की सारी स्पिरिचुअल एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही होती है और उसका कह रहा होता है कि तो बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन वो तभी वो एक और चीज़ नोटिस करता है कि
और हम देखते हैं कि वहाँ से तभी उसके शरीर में से बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी निकलने लग जाती है और वो बाहर चली जाती है और फिर वापस आके उसके अंदर एब्जॉर्ब होने लग जाती है। तभी हम देखते हैं कि वो वहाँ पे नोटिस करता है कि क्या हो रहा है, मेरी बॉडी के अंदर जो थंडर ब्लड लाइन है वो सारी की सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही होती है और वहाँ पे उस सारी एनर्जी को ठीक कर देती है। और हम देखते हैं कि उसकी जो ब्लड लाइन होती है वो एक न्यू लेवल पे ब्रेक थ्रू हो जाती है। और हम फिर देखते हैं कि जब वो ये कहता है।
और हम फिर तभी दूसरी तरफ देखते हैं कि वहाँ पे एक आदमी कल्टीवेट कर रहा होता है और वो वहाँ पे उसका नाम सीतू होता है जो कि सिर्फ सेकंड डोम तक पहुँचा होता है और वो वहीं पे हार मान ली होती है। तो वहाँ पे जो एंशन नायडू के वहाँ पे एक आकृति आई हुई होती है, वो भी ये कह रही होती है कि यार ये कैसे लोग हैं, इन पे इतनी भी सिर्फ ये सेकंड डोम तक ही पहुँच पाया। वो कहते हैं कि पता नहीं इनका क्या होगा और वो उसे बाहर भेज देते हैं। जिसके बाद बाहर जाके वो अपने लोगों से मिलता है तो वो लोग पूछते हैं कि क्या हुआ, तुम यहाँ पे तुम ही अकेले क्यों आई हो। तो वो उन्हें बता देता है कि अभी तो अंदर एक और टेस्ट है और जो भी उसे पास करेगी उन्हें इनहेरिटेंस मिलेगी। तो वो कहते हैं कि क्या तुझे नहीं मिली इनहेरिटेंस? तो वो कहते हैं कि नहीं, मैं वो टेस्ट को फेल कर गया। लेकिन वो उन्हें कहता है लेकिन मुझे एक इंटरमीडिएट टेक्निक पता चली है और वो बहुत ज़्यादा खास है। जिस पे वो कहते हैं कि ठीक है, हमें अभी यहाँ से चलना चाहिए। और हम फिर तभी देखते हैं कि जो ल्यूलोंग सेक्ट के और वी डायनेस्टी के लोग होते हैं वो बात कर रहे होते हैं कि इन्हें ज़रूर कुछ ना कुछ ट्रेजर मिला होगा इसलिए वो इतनी जल्दी यहाँ से जा रहे हैं। तो उसे कहते हैं कि तू बेवकूफ़ हो गया है क्या, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल पवेलियन है, हम इनसे नहीं लड़ सकते। तो वो कहते हैं तो इन्हें क्या हम इस तरीके से जाने दें? तो वो कहते हैं कि नहीं, हम इन्हें कुछ भी नहीं कह सकते, लेकिन ये अभी सबसे पहले आया है तो इसका जो ट्रेजर होगा वो इतना कुछ खास नहीं होगा। लेकिन अभी भी वहाँ पे और भी लोग हैं और वो कहते हैं कि जब उन बारह लोगों में से छः लोग तो फाइव किंगडम्स के हैं और अगर वो भी बाहर आए तो हम उन लोगों से वो चीज़ छीन लेंगे और हंस रहे होते हैं। और हम वहाँ पे बाहर अंदर देखते हैं कि वहाँ पे जो चिंचैन होता है वो एक और आगे फॉर्मेशन में पहुँच गया होता है।
और वो फिर अगले टेस्ट के लिए फिर आगे पहुँच जाता है और हम देखते हैं कि वो अपनी एक जगह की स्पिरिचुअल सी में होता है और उसके वहाँ पे सामने एक फॉर्मेशन का चार्ट आ जाता है जिस पे वो कहता है तो एक्सरसाइज चार्ट है। और वो देख के हैरान होता है और कहता है कि मैंने दुनिया भर के एक्सरसाइज चार्ट देखे हैं अपनी पिछली लाइफ में, लेकिन ऐसा चार्ट मैंने अब तक भी नहीं देखा। और कह रहा है कि ये तो बहुत ज़्यादा सस्पिशियस है और कहता है कि मुझे ट्राई करना चाहिए। और वो वहीं पर बैठ जाता है, फिर से कल्टीवेट करने लग जाता है। और हम वहाँ पर बाहर देखते हैं कि वो लोग उसे खड़े होकर देख रहे होते हैं दोनों। तभी वहाँ पर जो उसका थर्ड डोम होता है वो चमकने लग जाता है और वो कहते हैं कि ये ज़रूर चिंचैन ही होगा। और खुश हो रहे होते हैं कि आखिर मेरे एंसेस्टर ने जो भी यहाँ पे तैयार किया था इतने सालों से, कोई भी जो जिस चीज़ को जो भी कोई कर नहीं पाया था वो इसने कर दिया और खुश हो रहा होता है। लेकिन कहता है कि नहीं, मुझे भी इतना खुश नहीं होना चाहिए, अभी तो बहुत कुछ बचा है आगे। और हम वहाँ पे देखते हैं कि चिंचैन वहाँ पे कह रहा होता है कि यार ये सारा फॉर्मेशन तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, मैं इसे इतनी आसानी से समझ नहीं पाऊँगा। और वहाँ पे वो पूरी कोशिश करता है, उसे ट्राई करता है कि मैं समझ पाऊँ और फिर उस फॉर्मेशन को स्टार्ट कर देता है और वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, उसका जो फॉर्मेशन होता है। और वहाँ पे हम देखते हैं कि वो वहाँ पे उसकी जो टेक्निक होती है उसे ट्राई करने लग जाता है चिंचैन, और वो महसूस करता है कि उसकी पावर और भी ज़्यादा बढ़ने लग रही होती है। और वो कहता है कि तो सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और हम फिर दूसरी तरफ देखते हैं कि वहाँ जो और लोग भी डायनेस्टी के होते हैं उसमें से एक कह रहा होता है कि मैं अब और नहीं संभाल सकता, और वो वहाँ से टेलीपोर्ट हो जाता है बाहर और खुश हो रहा होता है कि यस, मैं आखिरकार इंटरमीडिएट वुजोंग रेल में आ गया और बहुत खुश होता है। और तभी हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे फाइव किंगडम में से एक जाओ किंगडम का एक आदमी आ जाता है और हम देखते हैं कि वहाँ पे एक और आदमी आ जाता है जो कि ची किंगडम का होता है, वू वूसी चैन। और वहाँ पे आके तभी वो लोग होते हैं जो वी डायनेस्टी के होते हैं वो उनका रास्ता रोक लेते हैं जाने के लिए। और यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। Thank you दोस्तों।